Welcome to my show Maverick Guru. दोस्तों राउंड टू का रिजल्ट आ चुका है। जैसा कि मैंने पहले भी बोला था राउंड टू के एक्सपेक्टेड कट ऑफ में कि लगभग 2000 ऑल इंडिया रैंक का गैप आ सकता है जनरल कैटेगरी के लिए। जहां तक मैंने बोला था कि एम्स का कट ऑफ है तो एम्स का कट ऑफ भी काफ़ी ड्रॉप हुआ है। जहां तक जनरल कैटेगरी का कट ऑफ में बात करूं तो नॉर्थ ईस्ट का कॉलेज है जिसका कट ऑफ सबसे ज़्यादा गया है और 15,000 ऑल इंडिया रैंक तक सीटें मिली हुई। जैसा कि मैंने ऑलरेडी बोला था आपसे कि 2000 रैंक का गैप होगा। मेरी बात अगर आप याद रखे होंगे तो याद रखे होंगे। हालांकि मैंने ये भी बोला था कि जिनकी रैंक 18,000 तक है वो भी अप्लाई करें अपनी चांसेस, लेकिन उम्मीदें थी कि 2000 ऑल इंडिया रैंक तक चांसेस मिलेंगे। इसी तरह से OBC, EWS, SC, ST सबका कट ऑफ कम गया है। इवन एम्स जम्मू का भी cut off 7500 all India rank तक गया है, जो कि मैंने प्रेडिक्ट किया था, लगभग वहाँ तक अप्रोच किया है। तो ऑन एंड अराउंड जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ गया है वो प्रेडिक्टेड कट ऑफ के जैसा ही गया है, उसमें कोई अंतर नहीं है। तो आप में से जिन कैंडिडेट्स को सीटें मिली हैं वो ज़रूर रिप्लाई करें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कि कहाँ पे सीटें मिली हुई हैं, क्या उम्मीदें हैं। कुछ कैंडिडेट्स हैं जो राजस्थान के हैं, कुछ कैंडिडेट्स हैं जो बिहार के हैं, जिनके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं क्योंकि उन्हें ये नहीं पता कि अब आगे किया क्या जाए। यहाँ पे अगर सीटें मिली हैं तो इसको लिया जाए या फिर बिहार के राउंड वन का रिजल्ट किया जाए, वेट किया जाए, और राउंड वन में नहीं होता है तो क्या राउंड टू का क्या होगा। मीन्स बहुत सारे डाउट होंगे, लेकिन देखा जाएगा उसके बारे में क्या होता है। अभी तो ये कंफर्म है कि 15,000 ऑल इंडिया रैंक लगभग तक सीटें आपको मिली हैं। तो जैसा कि मैंने बोला था, that's all, thanks, bye and take care.